हेलो, नमस्कार and welcome to Study Glows my dear friends. मेरा नाम है Prashant Mavani. I hope you all are doing good. दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं BrahMos के बारे में। BrahMos missile जो है इसके साथ जुड़ी हुई बहुत सारी चीजें I am sure आपको भी पता होगी। I am not going to bore you with all those old stuff. यहां पर जो हम बात करने वाले हैं ये होगी Brahmos ER यानी कि एक्सटेंडेड रेंज। ये एक नया वर्जन है इस missile का, इसके बारे में हम बात करेंगे। We are going to talk about specs यानी कि स्पेसिफिकेशंस इसके देखेंगे। फिर ये मल्टी प्लेटफॉर्म missile है, इसकी कुछ खास बातों को भी देखने वाले हैं और फिर इसके एक ब्रीफ इतिहास को भी हम आज डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। और फ्यूचर में भी एक नया वर्जन आने वाला है, so I give you a highlight about that as well in the end. So let's crack on with BrahMos extended range. Twenty second February की बात है जब हमारी Cabinet Committee on Security ने ग्रीन सिग्नल दिया इस BrahMos ER के परचेस को। अब प्लान यह है कि ₹19,000-crore rupees ministry of defence यानी कि भारत की सरकार जो है वो खर्च करने वाली है ताकि हम 200 जितनी BrahMos extended range ER supersonic cruise missiles जो है वो हमारी वॉरशिप्स यानी कि नेवी के लिए खरीद सके, राइट। और इसका मेन काम जो होगा वो यही होगा कि हमारी इंडियन नेवी जो है इसका डिफेंस arsenal, इसका जो तोपखाना है वो और ज्यादा मजबूत हो जाएगा। ये कॉन्ट्रैक्ट जो है ये MoD और BrahMos Aerospace, ये इंडिया और रशिया की एक जॉइंट वेंचर कंपनी है BrahMos Aerospace, तो इसके बीच में ये कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। और हमारे नेवी के चीफ एडमिरल आर हरि कुमार साहब जो हैं उन्होंने ये बताया कि BrahMos जो है, BrahMos will be navy's primary surface to surface missile. इसके साथ उन्होंने ये भी कहा है कि अब जो हमारी नेवी है ना वो जो पुरानी अलग अलग मिसाइल्स हम यूज करते थे तो उसको BrahMos के साथ धड़ाधड़ रिप्लेस कर रहा है। कुछ शिप्स जो हैं उन पर BrahMos ऑलरेडी आ चुकी हैं, कुछ हमारी वॉरशिप्स जो हैं उस पर BrahMos ER वर्जन जो है वो आएगा। उन्होंने ये भी बताया कि अब हमारी नेवी जो है उसकी एक एक्सपर्टीज हो चुकी है कि बहुत ही कम समय के अंदर हम नई मिसाइल्स को इंस्टॉल कर सकते हैं। So this is going to be helpful. इसके साथ ये जो BrahMos ER है, this is made in India missile. तो क्योंकि ये मेड इन इंडिया missile है तो इसके असेंबलिंग में, रिपेयर, मेंटेनेंस में हमें दूसरे देशों की कंपनीज पर डिपेंडेंट नहीं, नहीं रहना पड़ेगा। So this will be an added benefit for our navy. Last year March 2023 की बात है जब BrahMos Aerospace और MoD के बीच में एक 1700 करोड़ रुपीस की डील हुई थी और इस डील में हमारी जो नेवी है उसके लिए जो लॉन्ग रेंज missile है उसको खरीदने की बात थी और इसके साथ मोबाइल कोस्टल बैटरीज को भी खरीदने की बात थी। अब डियर फ्रेंड्स, ये जो BrahMos ER वर्जन है तो इसका जो सरफेस लॉन्च्ड वर्जन है तो उसकी किस कीमत होगी, एक missile की कीमत होगी 4.85 million dollars. Yes, missiles are very very expensive. और इसका जो ship based extended range missile का वर्जन है तो इसकी कीमत होगी 11 मिलियन डॉलर्स। ये बात हो रही है BrahMos ER की, याद रखिए। जो रेगुलर BrahMos है तो इसका इस्तेमाल ऑलरेडी हमारी जो वॉरशिप्स हैं या फिर डिस्ट्रॉयर्स हैं जैसे कि Visakhapatnam class, Delhi class, Rajput class, तो इन सारी वॉरशिप्स में हम BrahMos missiles का, ER नहीं, BrahMos missiles जो बेस वर्जन है उसका इस्तेमाल कर रहे हैं। इसके साथ हमारी जो फ्रिगेट्स है फॉर एग्जांपल शिवालिक, तलवार, तो इस पर भी BrahMos जो है उनको हमने डिप्लॉय किया है, ठीक है।
अब दोस्तों इसके स्पेसिफिकेशंस को देख लेते हैं। स्पेसिफिकेशंस के बारे में बात करें उससे पहले बहुत ही क्विकली डियर फ्रेंड्स, मैंने कोर्स डिजाइन किया है, इसका नाम है limitless leadership. Leadership is one of the most important skill. ये स्टूडेंट्स के लिए, जॉब करने वाले व्यक्ति हैं, अगर आप प्रोफेशनल हैं, एंटरप्रेन्योर हैं, it applies to every one of us. हमारे जीवन में चाहे वो सोशल लाइफ हो, पॉलिटिकल लाइफ हो, हमारी पर्सनल, प्रोफेशनल, सारे क्षेत्रों में आप देखेंगे leadership plays a very very important role. ये कोर्स आप Study Glows के मोबाइल ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं। And do check out my YouTube channel Curiously Education. चलिए अब मैं स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करता हूं। कैबिनेट ने जो ग्रीन सिग्नल दिया है अभी, this one is for BrahMos ER। जैसे मैंने आपको बताया एक्सटेंडेड रेंज इसका नाम है ER। जो बेस वर्जन था उसकी रेंज कितनी थी, 290 किलोमीटर्स, राइट। फिर इसकी रेंज हमने एक्सटेंड कर दी 400 किलोमीटर्स तक हम इसको लेकर गए। और ये जो Brahmos ER है इसके बारे में अभी दोस्तों नेवी ने, जो हमारी इंडियन नेवी है, उसने कोई इतनी खास इंफॉर्मेशन रिवील नहीं की है, लेकिन अलग-अलग रिपोर्ट्स ये कहते हैं कि इसकी रेंज जो है it is somewhere around 800 to 900 kilometres. तो you can imagine कि 290 से अगर आप देखेंगे तो लगभग four times, three times, four times हमने इसकी रेंज जो है वो इंक्रीज कर दी है। BrahMos ER की सबसे खास बात आप ध्यान रखिए, ये दो स्टेज वाली missile है। जो फर्स्ट स्टेज है इसमें जो फ्यूल का यूज होगा that will be solid propellant booster, right. Second stage जो है इसमें लिक्विड फ्यूल है और रैमजेट इंजन भी है इसमें। तो ये चीज की वजह से ये सुपरसोनिक स्पीड पर उड़ सकता है। इसकी जो स्पीड है that is 2.8 Mac, तो आप समझ लीजिए स्पीड ऑफ साउंड से ऑलमोस्ट 3 गुना ये स्पीड में उड़ सकती है, राइट। एंड uh, इसमें फायर एंड फॉरगेट की कैपेबिलिटी है, यानी कि आपने बटन प्रेस कर दिया, आपने टारगेट देखा, टारगेट लॉक किया, बटन प्रेस किया, ये missile launch हुई एंड दैट्स इट। फिर आपको बस बैठकर देखना ही है, राइट। आपको कोई इंटरवेंशन, इसको मैनूवर करने की जरूरत नहीं है, स्टीयर करने की जरूरत नहीं है, ये टारगेट को पिन पॉइंट पर जाकर हिट करेगी, लॉन्च करेगी। तो इसकी एक्यूरेसी जो है वो भी पिन पॉइंट एक्यूरेसी है। और uh, ये 200 से लेकर 300 किलो का conventional warfare, right, it is not a nuclear missile, ये कन्वेंशनल missile है। तो कन्वेंशनल जो वॉरफेयर है, यानी कि जो रेगुलर हम कहते हैं ना बारूद, वो लेकर ये उड़ सकती है। 200 एंड 300 किलो की इसकी कैपेसिटी है। और इसकी जो क्रूजिंग अल्टीट्यूड है, यानी कि ये ऊपर अगर आप देखें तो 15 किलोमीटर ऊंचाई तक उड़ सकती है और लोवेस्ट पॉइंट की बात करें तो 10 मीटर की ऊंचाई पर ये उड़ सकती है। और अभी ये Brahmos ER के बारे में ये कहा जाता है कि इसकी लो रडार सिग्नेचर है, अभी कोई भी ऐसी वेपन सिस्टम नहीं है जिसने इसको इंटरसेप्ट किया हो, तो दुश्मन को पता भी नहीं चलेगा कि BrahMos जो है वो उनकी तरफ आ रही है। और कुछ ही सेकंड्स के अंदर, कुछ ही मिनट्स के अंदर, डिपेंड्स ऑन द रेंज के कितना दूर है टारगेट, BrahMos जो है वो उनको डिस्ट्रॉय कर देगी, राइट। अब डियर फ्रेंड्स, ये जो BrahMos है it is a multi platform missile. इसका मतलब यह है कि इसको आप सी, लैंड और एयर तीनों जगह से लॉन्च कर सकते हैं। तो आर्मी, नेवी और एयरफोर्स तीनों इसका इस्तेमाल कर सकती हैं। याद रखिए ये Brahmos ER और BrahMos दोनों जो हैं उनको आप ये तीनों प्लेटफॉर्म से लॉन्च कर सकते हैं। जो बेस वर्जन है उसका, तो 2005 में इंडियन नेवी में इसको इंडक्ट किया, टेस्ट और वो सारी चीजें कंप्लीट हो गई और बेस वर्जन जो है BrahMos का वो 2005 से हमारी नेवी इस्तेमाल करती आई है। इंडियन आर्मी जो है 2007 से इसका इस्तेमाल करती आई है और जो इंडियन एयरफोर्स है उसने बेस वर्जन को अपना जो सुखोई 30 MKI fighter jet है तो उसमें 2020 में इंटीग्रेट किया, इंडक्ट किया। बेस वर्जन और एक्सटेंडेड रेंज के बीच में जो मेन नाम से ही पता चल जाता है कि एक तो ER जो है उसकी रेंज काफी ज्यादा है और दूसरी चीज है कि मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज कि बेस और ER के कंपैरिजन में आप देखेंगे तो ER जो है उसमें इंडिजनाइजेशन जो है वो काफी ज्यादा हुआ है। बेस वर्जन को हमने 290 किलोमीटर पर ही रखा था, उसको एक प्रकार से आप समझ लीजिए उसकी रेंज को बांध कर रखा था, क्योंकि अगर ये 290 या फिर 300 को क्रॉस कर दी है तो मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रेजिम जो है उनके जो norms and rules and regulations है तो उसका वायोलेशन होता है। अब MTCR जो है ये 35 ऐसे देश हैं जिन्होंने एक अंडरस्टैंडिंग की है कि इस प्रकार की मिसाइल्स और मिसाइल की टेक्नोलॉजी जो है तो इसका प्लोरिफरेशन ना हो। और MTCR rules के तहत क्या होता है कि आप 300 किलोमीटर से ज्यादा रेंज वाली मिसाइल्स जो हैं ये नॉन मेंबर्स को नहीं दे सकते, आप ये टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं कर सकते, आप मिसाइल्स जो हैं ये किसी दूसरे ऐसे नॉन मेंबर को नहीं दे सकते। तो 2016 में भारत जो है उसने MTCR को ज्वाइन किया। उसके बाद हमने ये ER वर्जन जो है उसको डेवलप करना स्टार्ट किया, 400 किलोमीटर, उसके बाद इसकी रेंज की 450, फिर 600 और अब 800 से 900 की रेंज जो है वो हमने बनाई है इसकी, राइट, BrahMos की। सो दोस्तों ये थी BrahMos ER के साथ जुड़ी हुई मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें। अभी भी डिस्कशन खत्म नहीं हुई है, मैं आपको एक ब्रीफ हिस्ट्री इसकी दे देता हूं। 1998 में भारत की और रशिया की कंपनी, हमारी DRDO और जो रशिया की NPOM है, उसने मिलकर ये BrahMos Aerospace की स्थापना की। ये एक जॉइंट वेंचर है इंडिया और रशिया के बीच में। स्टार्टिंग के टाइम पर उस समय पर 250 मिलियन डॉलर्स दोनों ने इन्वेस्ट किए, तो 50.5% स्टेक भारत का है और बाकी का 49.5 जो है वो रशिया का शेयर है, राइट। 1990s में रशिया ने P-800 onyx missiles जो हैं उनको टेस्ट किया था, तो उसमें से ही ये BrahMos जो है उसका जन्म हुआ। और 1998 में जो BrahMos प्रोजेक्ट जब स्टार्ट हुआ तो उस समय पर इंडिजीनियस कैपेसिटी सिर्फ और सिर्फ 13% की थी। 2023 में अगर आप देखें तो इंडिजिनाइजेशन जो है वो 75% तक पहुंच गया है। जो नेक्स्ट जनरेशन है BrahMos NG इसको कहा जाएगा, तो इसमें तो इंडिजीनियस रैमजेट इंजन भी आने वाला है, लेकिन 100% इंडिजिनाइजेशन कभी नहीं होगा BrahMos का, क्योंकि रशिया जो है वो भी पार्टनर है ना, तो कुछ कंपोनेंट्स जो है वो हमेशा रशिया में बनते रहेंगे because it is a joint project. So dear friends, that's everything in today's discussion. I hope आज की हमारी इस डिस्कशन से आपको BrahMos extended version, extended range और इसी के साथ साथ जो पुराना वर्जन है उसके साथ जुड़ी हुई बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीजें समझ में आ गई होगी।
Do check out my course Limitless Leadership on Study Glows mobile app. इस पर एक ऑफर भी चल रही है, use this code leader four zero and you will get up to forty percent discount. Do check out productive reels on my FB and Insta and do check out my YouTube channel as well. This is Prashant Mavani. I'm signing off for now. I will see you soon with some more interesting topics. Till then, enjoy your studies. God bless you all. Jai Hind.